marvel future fight वालों ने जो livestream किया था उसमें GROOT नहीं दिखाया था। यस, हमको सिर्फ स्टारलॉर्ड टीयर 4 दिखाया था, मेंटिस का अवेकन दिखाया था और रॉकेट का टीयर 3 दिखाया था, लेकिन GROOT नहीं दिखाया था हमें। और गाइज यहाँ पे आप देख सकते हो keyart में GROOT आ चुका है। यस, GROOT को इन्होंने इंक्लूड कर लिया है। पता नहीं livestream करने के बाद ऐड किया है या फिर पहले ये डिजाइन कर लिया था और हमको livestream में दिखाया नहीं। अभी और कौन-कौन से कैरेक्टर आ सकते हैं इस अपडेट में भाई साहब अब नहीं कुछ कह सकते, क्योंकि अभी तक हम सोच रहे थे सिर्फ और सिर्फ स्टारलॉर्ड आएगा, मेंटिस आएगी और रॉकेट आएगा, लेकिन <laughs> यहाँ पे दे रहे हैं ये लोग GROOT का भी। तो यस, GROOT का भी आने का यहाँ पे गारंटी हो गया है। और GROOT टीयर 3 आएगा या फिर अवेकन आएगा, ये थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन वाली बात है, क्योंकि अभी तक हमको पता नहीं चला है 3 होगा या फिर अवेकन होगा, कुछ भी नहीं दिखाया है। हालांकि जहाँ तक मुझे लग रहा है ना, GROOT को अवेकन ही देंगे, क्योंकि अगर आप देखोगे एक ही अपडेट में दो दो टीयर 3 कैरेक्टर मुश्किल है, मतलब नहीं चांस है कि दो टीयर 3 आए। जैसे कि रॉकेट टीयर 3 आ ही रहा है तो फिर GROOT को भी टीयर 3 देना ये थोड़ा सा इम्पॉसिबल जैसा लग रहा है। बाकी गाइज यहाँ पे देख सकते हो मेंटेनेंस notice, यानी कि काफ़ी लोग पूछ रहे थे कि अपडेट कब आएगा भाई, तो अपडेट यहाँ पे देख लो, टाइम देख लो, वेडनेसडे को आएगा। जैसे कि मैं हर बार बोलता आया हूँ, कल परसों से ही बोल रहा हूँ भाई, बोल बोल के थक गया हूँ, वेडनेसडे को आएगा, वेडनेसडे को आएगा। तो गाइज यहाँ पे टाइम देख सकते हो 7:30 पे आएगा, यू टी सी 0 है, यानी कि 5 घंटा प्लस कर लो तो लगभग 12:30 बजे, ठीक है, 12:30 बजे के बाद एक बजे, एक बजे मान लो, तो 1 बजे तक ये अपडेट आ जाएगा। और इसके बदले में हमको रिवॉर्ड मिलेगा, ये जो टाइम हम खेल नहीं पाएंगे गेम, उसके बदले में हमको रिवॉर्ड मिलेगा 100 energy, 6 star hero chest, जो कि अभी काफ़ी अच्छा हो गया है, मतलब इस साल से, पिछले साल 5 स्टार का मिल रहा था, अभी 6 स्टार मिल रहा है। और बूस्ट पॉइंट मिलेगा 50। GROOT के बारे में बात करना थोड़ा ज़रूरी है, क्योंकि ये इसका टाइप ना 3 टाइप का हो चुका है। ये देखो यहाँ पे बेस किट इसका कम्बेट टाइप का है। अगर आप यूनिफॉर्म परचेस करोगे ये वाला जो कि गोल्ड से मिल जाता है ऑब्वियसली, तो ये वाला यूनिवर्सल टाइप का है। और अगर आप दूसरे वाले यूनिफॉर्म पे जाओगे तो ये वाला स्पीड टाइप का। अब देखो ये 3 कैटेगरी में तो आ चुका, स्पीड, कम्बेट और यूनिवर्सल तो हो चुका है। ये ब्लास्ट नहीं हुआ है अभी तक, और हाँ मुझे नहीं लगता ब्लास्ट होगा अभी, ठीक है। तो ज़्यादा एक्साइटेड भी मत होना कि हाँ ब्लास्ट हो सकता है, मतलब बहुत ही रेयर रेयर चांस है कि ये ब्लास्ट हो जाए। तो अभी जो GROOT आने वाला है वो बड़ा वाला GROOT आने वाला है, जैसे कि आपने keyart में देख ही लिया है, तो वो बड़ा वाला GROOT आने वाला है। तो यानी कि मैक्सिमम चांस है कि इसको फिर से कम्बेट टाइप का बना दे, यानी कि एक और हीरो हमको मिल जाएगा कम्बेट टाइप में। अबे यार यूनिवर्सल वाला लगा दिया मैंने, ठीक है। तो यस, इसको कम्बेट टाइप में मैक्सिमम चांस है बनाने का। जवान GROOT आएगा, अभी बेबी GROOT नहीं आएगा, ठीक है, ये वाला इस टाइप का GROOT नहीं आएगा, अभी बड़ा वाला GROOT आएगा। और हाँ ये कम्बेट टाइप का हो सकता है। ये देखो प्रीमियम वाला यूनिफॉर्म था, ठीक है, ये वाला स्पेशल यूनिफॉर्म था, लेकिन ये वाला यूनिफॉर्म अगर आप देखोगे तो इसके पास में काफ़ी अच्छे अमाउंट में हीलिंग है, जो कि अप्लाई टू सेल्फ भी है और अप्लाई टू ऑल एलाई, मतलब जब वो ड्रॉप करता है ना, देखो apply to all ally recover 10% of HP every 2 second, तो यहाँ से काफ़ी अच्छे अमाउंट में रिकवरी मिल जाती है। हाँ मतलब ऐसा कोऑप वाला गेम मोड हुआ या फिर कहीं पे टीम में लगा के खेल रहे हो तो वहाँ पे आपको हील मिल जाएगा, आपके दूसरे कैरेक्टर को हील मिल जाएगा इसको स्विच करके।
बाकी आ, इस वाले में सिर्फ एक ही स्किल में हील है। बाकी अगर आप थोड़ा पुराना वाला यूनिफॉर्म देखोगे, ये वाला यूनिफॉर्म, इसमें डबल जगह पे हील है, जो कि अप्लाई टू ऑल एलाई होता है, या सबको मिलेगा हील, दो दो स्किल से मिलेगा। लाइक यहाँ पे आप देख सकते हो थर्ड स्किल में इसके हील है, recovery seven percent of max HP पर वन सेकेंड, यानी कि एवरी सेकेंड का सेवन परसेंट का यहाँ पे रिकवरी मिलेगा, अप्लाई टू ऑल एलाई। और यहाँ पे फाइव स्किल में भी हील है, फाइव परसेंट ऑफ एच पी का रिकवरी है, apply to all ally. Heal के मामले में अगर आपको सर्वाइबिलिटी वगैरह चाहिए और कहीं पे अगर आप अटक रहे हो, कहीं पे आपका कैरेक्टर मर रहा है लाइक जीबीआर में या फिर वर्ल्ड बॉस लेजेंड के हायर स्टेज में, तो यस GROOT को यूज कर सकते हो। और मैं तो बोलता हूँ अगर इसका जो हील वाला सिस्टम है ना, ये अगर पैसिव में दे दे तो भाई तो मज़ा ही आ जाए, मतलब <laughs> काफ़ी ज़्यादा मज़ा आ जाएगा। लाइक वेनम की तरह वो सिम्बियोट ड्रॉप और ये सब झंझट ही खत्म हो जाएगा। इसको टीम में रखो और अप्लाई टू ऑल एलाई के लिए हील स्टार्ट हो जाए, तो ऐसा मतलब कुछ कूल डाउन वगैरह भी दे दे तो वो भी सही रहेगा। हालांकि देंगे नहीं, वो मैं बोल रहा हूँ ऐसे ही, ठीक है। तो यस, बस एक दिन की और बात है, यानी कि कल सुबह आपको पैच नोट देखने के लिए मिल जाएगा और कल ही हमको पता चल जाएगा कि इस अपडेट में क्या-क्या आने वाला है। हमको यहाँ पे अभी फिलहाल के लिए इतना कंफर्म हो गया कि चार यूनिफॉर्म तो आने वाले हैं। लाइक यहाँ पे तीन ऊपर ही देख सकते हो, स्टॉल और टीयर फोर, रॉकेट का टीयर थ्री आने वाला है और इसका अवेकन आएगा। मुझे जहाँ तक मैक्सिमम चांस लग रहा है इसका अवेकन आएगा, क्योंकि दो दो टीयर थ्री एक ही अपडेट में देना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं लग रहा है मुझे। बाकी मेंटिस का आ रहा है, यस मेंटिस का अभी अवेकन होके आ रहा है। और इसके भी थर्ड स्किल में आप यहाँ पे देखो अप्लाई टू ऑल एल है, जो कि डॉज रेट है, ठीक है। तो थर्ड स्किल जब हम यूज करते हैं बिना यूनिफॉर्म के तो डॉज अप्लाई होता है ऑल एल आई को। लेकिन अभी इन्होंने बताया था livestream में कि इसका इफेक्ट बढ़ा दिया गया है, यानी कि थर्ड स्किल का सपोर्ट इफेक्ट बढ़ा दिया गया है। तो अभी देखना है इस वाले थर्ड स्किल में इन्होंने क्या ऐड किया है, डैमेज इंक्रीज ऐड किया है या फिर सर्वाइबिलिटी इंक्रीज ऐड किया है या फिर मतलब क्या ऐड किया है ये देखना पड़ेगा। जो कि उन्होंने बताया है कि हाँ वो सपोर्ट के लिए बढ़ाया है, मतलब ये सपोर्ट ही होने वाली है कैरेक्टर, मतलब एक्टिव स्किल के जरिए। बट देखो एक्टिव स्किल वाला सपोर्ट ना इतना मज़ेदार नहीं होते हैं, क्योंकि उनको फिर स्विच करके आपको स्किल यूज़ करना रहता है, उसके बाद में ही आप फिर से स्विच करके अपने मेन डीपीएस वाले कैरेक्टर को यूज़ करना रहता है। तो ऐसा एक्टिव स्किल वाला जो सपोर्ट होता है ना उतना मज़ेदार नहीं होता। हाँ अगर पैसिव में होता लाइक इस तरह यहाँ पे अगर अप्लाई टू ऑल एल होता, कुछ भी होता मतलब, तो वो ज़्यादा इफेक्टिव रहता, ज़्यादा फ़ायदेमंद रहता। सिर्फ आपको टीम में लगाना है और अपने मेन डीपीएस के साथ में धड़ाधड़ खेलते जाना है, धड़ाधड़ मारते जाना है, तो वो ज़्यादा मज़ेदार रहता। बट ठीक है, एक्टिव वाला देखेंगे कैसा काम करेगा। और स्टार लॉर्ड, स्टार लॉर्ड का टीयर फोर आ रहा है गाइस, स्टार लॉर्ड रेडी है एकदम से मेरे दूसरे अकाउंट में। तो यस स्टार लॉर्ड टीयर थ्री हो गया है मेरा और हम एकदम से रेडी है रिव्यू करने के लिए। अभी यार गलत अकाउंट से वीडियो बना दिया मैंने, चलो कोई नहीं। तो यस मेरे जितने सब्सक्राइबर हैं उनको पता है यार, आपको इसका यूनिफॉर्म रिव्यू मिल जाएगा। और हम शायद livestream भी करेंगे, अपडेट का livestream करेंगे अगर हम हमारे पास टाइम हुआ तो।
और अगर नहीं भी किया, livestream नहीं भी किया तो भी आपको रिव्यू मिल जाएगा। यानी कि लगभग सारे कैरेक्टर का रिव्यू मैं देने की कोशिश करूंगा, जितने भी चार यूनिफॉर्म आ रहे हैं सारे के सारे यूनिफॉर्म का रिव्यू देने की कोशिश करूंगा। बट हाँ, उससे पहले मैं कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा पैच नोट डालने के बाद कि आप किसके लिए ज़्यादा एक्साइटेड हो, तो कम्युनिटी पोस्ट चेक करना मत भूलना मेरे चैनल पे। तो चलो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लो। और गाइस अगर हम रॉकेट की बात करें ना, तो कसम से बता रहा हूँ, Guardian of the Galaxy movie जितनी भी पार्ट आए हैं, मतलब वन टू, तो उसमें सबसे फेवरेट कैरेक्टर जो रहा है लगभग मैक्सिमम लोगों का रहा है वो है रॉकेट। भाई इसका कॉमेडी और इसका अलग ही सीन होता है भाई, इसका जलवा ही अलग रहता है उसमें। हाँ मतलब GROOT का भी थोड़ा सा जलवा है थोड़ा बहुत, लेकिन ज़्यादातर लोग इससे ही प्रभावित हुए हैं। रॉकेट ही ज़्यादातर लोगों का फेवरेट है। तो भाई हम इसका यूनिफॉर्म ज़रूर लेंगे और इसका यूनिफॉर्म रिव्यू भी करेंगे, चाहे जैसा भी हो, कोई दिक्कत नहीं है, यूज़ करेंगे नहीं करेंगे वो बात की बात है, लेकिन यूनिफॉर्म लेके रिव्यू जरूर करेंगे, इसको टीयर थ्री जरूर करेंगे, ठीक है। हमारा फेवरेट कैरेक्टर है Guardian of the Galaxy movie का। कल पैच नोट आ रहा है और पैच नोट देखेंगे कल, उसके बाद में अपडेट का इंतजार करेंगे, वेडनेसडे को अपडेट आएगा और फिर रिव्यूज रिव्यूज एंड रिव्यूज, ठीक है गाइस। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। I hope कि आपको इन्फॉर्मेशन मिल गया होगा इसके बारे में। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज लाइक कर देना, चैनल पे नए हो फिर से बोल रहा हूँ सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन ऑन कर लो, सारे यूनिफॉर्म का रिव्यू देने की कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर।